जैसा थंबनेल में देखा होगा कि बत्तीस जीरो आठ का बेरिंग है, बहत्तर जीरो आठ का बेरिंग है, दोनों angular contact ball bearing है। किसका यूज कहां पर होता है, कौन कितने आरपीएम या कितने लोड पर वर्क करता है, पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। स्क्रीन पर देखिएगा, मैंने बताया बॉल बेरिंग के अंदर ही आता है मेरा angular contact ball bearing, यानी कि ये एक बॉल बेरिंग का टाइप है angular contact ball bearing. इसमें दो तरह के bearings होते हैं, एक होता है single row contact ball bearing और एक होता है double angular contact ball bearing. ये पूरी लाइन यहां लिख सकते हैं, यानी कि एक सिंगल रो में होता है, एक डबल रो में होता है। यानी कि सिंगल रो में कौन सा होता है, मेरा जो बहत्तर या तिहत्तर की सीरीज आती है, और डबल रो का बेरिंग कौन सा होता है, बत्तीस या तैंतीस की सीरीज आती है। लिख देता हूं यहां पर सिंगल रोल वाला बेरिंग होगा, यानी कि बहत्तर जीरो आठ या फिर तिहत्तर जीरो आठ, कोई एग्जांपल ले लिया। इसी तरह यहां पर मेरा होगा बत्तीस जीरो आठ या फिर होगा तैंतीस जीरो आठ। ये जो मेरे bearings होंगे ये मेरे सिंगल रो के अंदर आएंगे, ये डबल रो के अंदर आएंगे। अब इनके वो पॉइंट जान लेते हैं जिसका इसमें यूज में हमको प्रॉब्लम ना हो, पता चल सके कि कहां पर किसका यूज करना है। देखिए बेरिंग का डिसाइड करना कि कौन सा बेरिंग कहां यूज होना है एक बड़ी चीज है। बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है कभी-कभी कि मैं बहत्तर का यूज करूं एंगुलर में भी, या तिहत्तर का यूज करूं, या फिर बत्तीस का यूज करूं। इसमें क्या होता है, ये हमारा डबल रो है, यानी कि इसमें जो हमारे बॉल्स है इसके वो डबल रो में होते हैं, ऐसे ऐसे डबल रो में होके चलेंगे, ठीक है। इसमें जो होंगे हमारे सिंगल रो में होके चलेंगे सिर्फ। तो क्या होगा कि अगर लोड की मैं बात करूं कि अगर पंप पर हमारा ज्यादा लोड है, यानी कि पार्टिकल सॉलिड है जो हम उसमें चला रहे हैं, यानी कि पानी ना होके कोई दूसरा पदार्थ है, तो हम तैंतीस की सीरीज या बत्तीस की सीरीज यूज करेंगे, यानी कि डबल रो का बेरिंग यूज करेंगे। अगर हमारे इस बेरिंग में प्रॉब्लम हो रही है, टूट रहा है, यानी कि काम नहीं कर रहा, पता कैसे चलेगा? सिंपल, अगर पानी के लिए है तो ये बेरिंग यूज कर लीजिए, और अगर सॉलिड पार्टिकल से तो ये यूज कर लीजिए। अच्छा, एंगुलर का यूज क्यों करते हैं? बॉल बेरिंग में एंगुलर टाइप क्यों आया? क्योंकि इसमें क्या होता है, देखिए इसमें जो सिंपली सिंगल रो के ball bearings होंगे या फिर एंगुलर में, इनमें फर्क क्या आ जाता है। इसमें जो है सिंपली बॉल बेरिंग में हमको थोड़ी सी भी यानी कि क्लियरेंस यानी कि कोई चाल नहीं मिल पाती। इसमें क्या है, एडजस्टिंग के लिए है कि ये बेरिंग खुद से एडजस्ट कर लेता है। फिर पंप्स के लिए जहां पर पंप्स मोटर से अलग रखी जाती है, तो उन पंप्स में जहां पर कोई सॉलिड पार्टिकल्स या अन्य कोई पार्टिकल्स चल रहा है, तो कवर प्लेट में भी इतना एडजस्टिंग रखा जाता है कि ये बेरिंग कवर कर लेते हैं। एक इनमें डिफरेंस देखेंगे हम कॉन्टैक्ट एंगल का। अब कॉन्टैक्ट एंगल क्या होता है, देखिए मोटा मोटा सा आप देख सकते हैं कि इस बेरिंग में और इसमें सिर्फ रो का फर्क है, यानी कि ये डबल रो में हो गया तो इसकी ताकत ज्यादा हो गई, लेकिन ऐसा नहीं है, यानी कि इनके जो एंगल दिए हैं वो भी डिफरेंस है।
ये हमारा रखा गया 40 डिग्री पर, ये रखा गया 30 डिग्री पर। क्या है कि जब हमारे बॉल्स और जो उसकी केज है उनमें जो एंगल बनता है, यानी कि इसकी नंबर ऑफ बॉल्स बढ़ जाएंगी एंगल कम होने से, तो ये बैरिंग ज़्यादा लोड ले सकता है 33 या 32 वाला, और ज़्यादा लाइफ होगी इसकी 72 के अकॉर्डिंग। लेकिन यह है कि अगर हमारा लोड कम है, क्योंकि इसकी कॉस्ट भी कम होगी बैरिंग की, इसकी ज़्यादा होगी, तो लोड अगर ज़्यादा चल रहा है, यानी कि जहां पर बैरिंग में प्रॉब्लम हो रही है, लोड ज़्यादा चल रहा है या कोई फिर सॉलिड पार्टिकल्स है, तो हमारा 32 का लगेगा। लेकिन हमारा अगर यूज़ कम है, सिर्फ वाटर में यूज़ कर रहे हैं, यानी कि लोड भी कहीं ज़्यादा नहीं है, तो हम 72 का भी लगा सकते हैं, क्योंकि इसकी कॉस्ट कम होती है। तो ये एक मेन डिफरेंस है इसमें 40 एंगल और 30। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो फिर मिलते हैं। तब तक के लिए।